सीगनाट प्रेजेंट्स प्रेजेंट्स पर चिल्जर्ण एक वार एक परवार अदमी जो कि सेक्ष सी सत्मे गुरु गुरु हाराई जी दे दर्शना ली आया ओ हथी किर्थ करदा सी अते अपने परवार दा पालन पोशन करदा सी जो दो ओ गुरु जी दे कोर आया ता ओ बहुत दुखी सी ओ गुरु जी दे सामने आया ते उसने कहा ए सचे पात्षा मैं कई सालना तो सब कुछ छड़के त्वाडी सेवा बचाउन ली तरस रहा हां मैं तो आडी सेवा करके पर लोग विच मुक्ती प्रावत करना चांदा हां मेरा एक पुत्तर सी जो एक होन हार नोजवान बन गया सी मैंनू उमेच से कि ओ अपनी मा ते अपने प्राव हैं दी देख पाल लई करदे फर्ज निबाएगा पर ओ काल चलाना कर गया मेरी आउमिद्दा टोट गिया मैं गवाच गया हां अते मैंनू पता नहीं कि की करना है मैं हमेशा परशान रहना हां मैं की कर सकदा हां फिर गुरु जी ने उन्हों पुछया कि उज़े परवाज किने मेंबर हां और रोजी रोटी कमाउन ली की करदा है हे सचे पाद्शाय मेरे दो छोटे पुत्तर देखती है अते मेरी पतनियों ना दी माँ मैं परवार्दा पंजवा मेंबर हां जित्तो तक पैसे दी गाला है मैं जो भी कमाउन दा हां उसाड़े सारे आंदा टेड़ परने वज़े खर्चो जान दा है फिर गुरु जी ने उसनों पुदेश दिता कि जे सच मुच गुरु दी सेवा करन दी इच्छा है ता तुरांत शुरू करो अपनी किर्थ करो ता उन्ना दी संबाल वाई गुरु ते छाड़ देओ जो सारे आनी परदान करदा है ओ उन्ना दी देख पाल करेगा अते ओही परमात्मा तो अड़ि भी देख पाल करेगा तुसी हून अपनी जिन्दिगी नूँ सफल बना सकदे हो ये सची पात्षा हो सकदा कि मेरे विचार बिचकान ने हून पर मेननू लगदा कि मेरे बिनाओ बाच नहीं सकनगी तुसी गुरु हो साब को जित्व अड़ि हुका मेच है किरपा करके मेननू को जित्खाओ ता जो मेन विश्वाश हो सके गुरुजी जान दे सन कि विश्वाश दा सुबू देंडी लोड नहीं है इस दे बजाए उनाने हडाय दित्ती मैं तो नू उस अकाल पुरक बारे स्खावाँगा पर पहला मेरे लिए एक काम करो ए चित्थी मेरे एक सिखन पुनचा दियो पर तो अड़े वापस आन तो पहला यकिनी बनाओ कि उसने पूरी चित्थी पढ़ ली है किरपा करके मेननू चित्थी दियो मैं उससे तरह ही करांगा जी में तुसी हुकम दित्ता है इसलई एह जाने बीना कि चित्थी विच की सी उसने ओ चित्थी ओ सिखन दित्ती जिस बारे उसनों हदायत कीती गई सी गुरू महराज ने मेननू तौनू एह संदेश ने ली पे जा है गुरू जी मेननू एक पार्ट स्कौण गे पर पिलना मैं एह विखना है के तुसी ये चित्थी पड़ी है किरपा करके उने इसनों पूरी तरह पड़ो ताँ जो मैं गुरू कोड वापस जा सका गुरू तो एह संदेश प्राप्त करके मैं बहुत माण मैसुस करता है जड़ा आदमी तो अड़े कोड एह चित्थी ले आया है उसनों फड़ लओ उसनों छे महिने ना जान देओ इस तो बाद उसनों रिहा कर देता जावे उस नाड इसतनार पेश आओ अते उस दी चंगी तरह देख पाल करो इस लई ओस शेख ने जाके उसनों बंद कर दिता ता जो ओ बाद ना निकल सके मैं तो अनू इत्थो जान नहीं दे सागदा ओ पाई मेरे को देख पाल करन ली चार लोग हान उन्नानू मेरी सक्त लोड है ओ ता ही अपना पेड पार सकदे ने जे मैं कमाई करदा हा मेरे बिना तो पुखे मर जानेगे किरपा करके मैंनू जान देओ सुनो पाई गुरु जी सब तो उच्चा होकम दिन दे हान गुरु जी दा एह पत्तर कहनदा है के तो हानू छे महिने तक वापिस नहीं आउंड दिता जावे कि मैंनू सचे पाच्चा दा हुकम नहीं मनना चाहिदा तो हानू की लागदा है अपने दिन नू पुच्छो अति फिर जवाब देओ हम मैं हाँ कोन तो हानू सर्व शक्ती मान गुरु दा हुकम मनना चाहिदा है अच्छा हुण तोहनू समझ आ गई है जो है सु है महराज दा कहना मनना सड़े दोहा देहत विच है हुण सबर रखो ते छे महिने अराम करो अपना चित गुरादे चर्ना विच लाओ बेशक मैं गुरु जीदा सिमरन करांगा एस दोरान कुद्रत आप ही उस दे परवार्ती देख पाल करन दी पर किर्या विच सी उस रात उन्हानू खान लई कुझ नहीं मिलिया अते उन्हा दे गवांडिया ने पुछिया तुसी आज रात दा खाना क्यों नी बनाया अते पत्री ने जवाव दिता जेड़ा साडेले का मोंधा सी ओता चला गया साननू नहीं पता कि उसनू की होया होनता रब ही उस दी हाल जानता है साड़ा खाना जा पुखे रहना होनता रब दे हत्विच जे देन वाला देवे ता सी पकावांगे अते खावांगे नहीं ता असी भी की कर सकते है गवांडिया ने सोचिया कि ए ठीक नहीं सी कि उना कोल पोज़ नहीं सी तुसें ज्यादा देर पुखे नहीं रहोगे असी तो अड़ी मदद करांगे असें कुझ परबांद कर दे हां अते शिरुवात लई हर परवार उनना लई आटे दा एक थैला ले आया गवांड विच पंजाग अर्षन इसलेई पंजाब औरियां आटा कठा हो गया इस तो लंबे समय वास्ते रोटियां बनाऊन लई काफी आटा जमा हो गया फिर लाके दे लोकाने उनानू नोकरियां दितिया दोवे पुत्तर महर कादीगान दे सहाइक बन गए ओ अपना पैसा कमान लग पे इक ओरत ने ती यते उस दिमानू सलाई का डाईदे पाठ देने शुरू कर देते जोदों ओ सिख गए ओ वी कमाई करन लग गए उन पोजन्दी कोई समस्या नहीं सी ओ रोजी रोटिक मान लग पे इस तरह उरे छे मीने बीट गए वापस कोठी थे गुर सेखने क्या समा खतम हो गया है तुसी हुन जा सकते हो गुरू दा हाथ सदा तवडे सेर्थे बढ़े आ रहे मैं आजाद हाँ मैं जा सकता हाँ मैं हुन अपने परवार नू देखना चान्दा हाँ ओ तुरंत उन्ना नू देखन ली दोड़या ओ बहुत चिंतत सी कि किते ओ जिन्दा भी हन जा नहीं जोदो उसने उन्ना नू देख्या ता उसदा देल उसदा देल बाग बाग हो गया मेरे प्यारे तुसी ठीक हो मैं तो अड़े बारे बोद चिंतत सी, रब दातन माद, तुसी ठीक हो ओ सिरफ जिन्दा ही नहीं सान, सेत मांदवी सान असल वेच, ओ पेला नालों भी ज्यादा तांदरुस्त लगदे सान उस दी पत्नी ने कहा जदों तुसी गवाच गई सी, सारे गवांडिया ने सानु पोजन प्रदान करन लेई योगदान पाया फेर उना ने सानु सिखलाई दित्ती, तां जो असी कम कर सकीए साड़े सार्याँ दी कमाई नाल, होना सी बहुत सफला साड़े कोल पहला नालो किते वाद दै, तो आड़े लई चिंता करन वाली कोई गल नहीं सी पत्नी दी एहे गल सुनके, ओ बहुत खुश्चोया उसनु गुरुजी दी खेड समझ आ गई उसने समझ लिया, कि गुरुजी ने सारा परवांद इसले किता सी ताँ जो उसनु विश्वास होए उसनु हुन विश्वास होया, कि राभी उसनु परदान करदा है ओ गुरुजी दी खुशी, अते शुकर गुजारी नाल दुबारा मिलन गया ये सचे पादशा, तुसी मेरी जिन्दगी नू बरबाद होंतों बचा लिया है मैं असल विचे उन्ना दी सफलता विचे एक रुकावट सी अते जदो मैं दूर सी, ता हर चीदी बोतात सी हुण मैं ओही करांगा, जी में तुसी मेनू स्खान दे हो तो अडी रहमत सदका मेनू सची समय ते अनांद प्रापत होया है सारी जिन्दगी परवार्दी चिंता विच्पतीत कारदन दे हन ओह अपने जिन्दगी दा असली मकसद पोल जन दे हन अते रातो पढग जन दे हन, लोड है कि हुण असी गुरू दी सख्यावान पढ़िए अते अपने जिन्दगी विच्प अमल करिए सेवा, अते सिमरन करन आल ही, असी इसन सार्थ मुंदर तो तर सक दे हा हुण तो ही अपना त्यान, गुरू वाल लाईए अते अपना जीवन सफल बनाईए गुरू जिदी उस्तत करन आल, ना सिरफ असी अपारन नंद प्रापत करांगे पर जिन्दगी विच्प वी भरकतां प्रापत करांगे तु काहे टोले प्राणिया तुद राखेगा सेरे जनार तुद राखेगा सेरे जनार मेरा प्यारा प्रीदम सत्य गुरू रखवाना सत्य गुरू रखवाना